Hello everyone, welcome to our channel AdaptiveLearning. So in the previous class we have already started our topic sudden movement, जहां पर हमने sudden movement के बारे में पढ़ा था, जिसके अंदर sudden movement के अंदर हमने earthquake के बारे में स्टडी किया। जैसे कि मैंने आप लोगों को लेक्चर्स में सडन मूवमेंट स्टार्ट करते वक्त बोला था कि सडन मूवमेंट आर दोस मूवमेंट्स जिनका कोई भी आ, बोलते हैं ना कि अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता है, एक अप्रॉक्स रफ, रफ एस्टिमेशन किया जा सकता है। तो उस सडन मूवमेंट के अंदर हमने दो चीज़ें देखी थी, जहां पर हमने अर्थक्वेक देखा था एंड हमने Volcanic Eruption देखा था। So in the previous class we have completed our one sudden movement that is earthquake. ठीक है, now we are going to study, now we are going to start with our new topic that is volcanic eruption. अब हम नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं Volcanic Eruption. अब आज के चैप्टर में, आज अब Volcanic Eruption में, ये Volcanic Eruption के भी दो पार्ट्स बनेंगे। अब Volcanic Eruption के आज के लेक्चर में we are going to discuss about the volcanoes and we are going to discuss about their activities. ठीक है, Volcanic activities, जहां पर हम देखेंगे कि Volcanic Eruption होता क्या है और वो कैसे टेक प्लेस होता है। जैसे कि हमने अर्थक्वेक का डिटेल में देखा था कि कैसे seismic waves interior part of the earth में क्रिएट uh, होकर और कैसे वो सरफेस तक ट्रैवल करते हैं, उनकी जर्नी कैसी होती है और क्या-क्या डिस्ट्रक्शंस हो सकते हैं। Similarly we are going to discuss about the volcanic eruption too, जहां पर हम वॉल्केनिक, Volcanic activities पढ़ेंगे, कैसे Volcanic Eruptions होते हैं, क्या उसके पीछे के रीजंस होते हैं, ठीक है, ये सडन मूवमेंट्स में क्यों काउंट किए जाते हैं, ठीक है। And then we are going to discuss about the types of volcanoes. जैसे हमने मूवमेंट्स जब माउंटेन्स के बारे में पढ़ा था, block mountain and fold mountain, similarly we are going to discuss about the two types of volcanoes. There are many different types of volcanoes, but according to our syllabus there are main two types of volcanoes, ठीक है, which we are going to study today. ठीक है, तो Volcanic Eruption के बारे में स्टार्ट करते हैं कि what is volcanic eruption. Again it's a sudden movement. वापस से आप इसे सडन मूवमेंट बोल सकते हो, बिकॉज ऐसे जो मूवमेंट होते हैं ना, ये रैपिडली टेक प्लेस होते हैं और इनका कोई भी टाइम होता नहीं है। They are, they all are the movements which, which are going to give you surprise. ठीक है, जहां पर वो आपको सरप्राइज करेंगे और वो कभी भी बताए हुए मेहमान नहीं आते, बिन बन-, बिन बुलाए हुए मेहमान होते हैं ये। ठीक है, so again volcanic eruption is an sudden movement. ठीक है, जहां पर हमने पहले लेक्चर में ही देखा था कि ये सडन मूवमेंट में क्लासीफाई हो जाता है। नाउ Volcanic Eruption का मतलब क्या होता है कि interior part of the earth में, जैसे कि हमने स्टार्टिंग लेक्चर्स में पढ़े थे कि, अ, due to some radioactive elements, ठीक है, ये जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स है, ठीक है, और ड्यू टू हीट, यहाँ पर पूरा जो काम करने वाला है ना वो हीट का काम करने वाला है कि हीट के वजह से ही ये Volcanic Eruption टेक प्लेस होता है। अब जैसे हमने एट्थ स्टैंडर्ड में लोअर क्लास में हमने interior part of the earth पढ़ा था, ठीक है, जहां पर हमने देखा था कि देर आर डिफरेंट लेयर्स, ठीक है, जहां पर हमने क्रस्ट के बारे में पढ़ा, we have studied about the mantle, ठीक है, we have studied about the two sub classification of mantle, where we have studied about the upper mantle, we have studied about the lower mantle, even we have studied about the outer core and inner core, ठीक है। सो हमने एक चीज वहां पर नोटिस की थी कि जब साइंटिस्ट ने, ठीक है, जब साइंटिस्ट ने यानी कि स्टडी की गई थी, जब जियोलॉजिस्ट लोगों ने इस पर्टिकुलर इरप्शन के बारे में, इस पर्टिकुलर मूवमेंट पे जब उन्होंने स्टडी की, ठीक है, सो क्या पता चला कि जब हम क्रस्ट से, ठीक है, जब हम क्रस्ट से कोर की तरफ बढ़ते हैं, ठीक है, तो क्या होता है, टेम्परेचर जो होता है वो क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। वेराज जब हम कोर से क्रस्ट की टूवर्ड्स बढ़ते हैं, टेम्परेचर क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। ये हमने एट्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा था कि जैसे जैसे हम इंटीरियर लेयर को क्रॉस करते जाएंगे, करते जाएंगे, दी टेम्परेचर, ठीक है, the temperature of the layers, ठीक है, वो क्या होता जाएगा, इंक्रीज होता जाएगा, धीरे धीरे तापमान जो होगा वो बढ़ता जाएगा, ठीक है, बिकॉज और कोर तक हम पहुंच नहीं सकते बिकॉज हाईएस्ट लेवल तक टेम्परेचर वहां पर होता है। अब देखते हैं कि ये Volcanic Eruption का रिलेशन जो है वो टेम्परेचर से कैसे है। सर कैसे, ये जो Volcanic Eruption है ये टेम्परेचर से कैसे रिलेट करता है, अब वो देखते हैं। अब वापस से हमारी स्टोरी मेंटल से स्टार्ट होती है। आप देख सकते हो, देख सकते हो मैंने यहाँ पर, अ, स्ट्रक्चर ड्रॉ किया है। I have drawn some structure. Again मैं बोलूँगा स्ट्रक्चर ड्रॉ करोगे और स्ट्रक्चर के थ्रू अगर आंसर्स फ्रेम करने की कोशिश करोगे, it will be more easier for you all, ठीक है। बिकॉज कैसा होता है कि ये जो स्ट्रक्चर है, ये जो माइंड मैपिंग है, इसे देखते ही समझ में आ जाता है कि हाँ ये ये स्टोरी थी और ऐसे ऐसे हमें नरेट करना है, ठीक है। सो वापस अगेन हमारी स्टोरी जो स्टार्ट होती है वो स्टार्ट होती है मेंटल से, ठीक है, मेंटल से स्टार्ट होगी, जहां पर हमने अर्थक्वेक में भी देखा था हमारी जो स्टोरी बिगिन हो रही थी वो मेंटल से हो रही थी। देन अब मेंटल में हमने टू सब क्लासिफिकेशन पढ़े हैं, एक होता है अपर मेंटल और दूसरा होता है लोअर मेंटल। अब ये जो प्रोसेस होता है ये कैसे होता है वो देखते हैं। Upper mantle is in solid in state, ठीक है। अगर मैं अपर मेंटल की बात करता हूं so upper mantle solid state का है। क्यों सॉलिड स्टेट का है? बिकॉज वहां पर बड़े-बड़े रॉक के चट्टाने हैं, ठीक है, बहुत बड़ा-बड़ा रॉक का चट्टाने हैं, सम स्टोन्स एंड पेबल्स भी है वहां पर, ठीक है। सो जो मेंटल है, देखो कोई भी इंटीरियर पार्ट का जो लेयर है, ठीक है, वो रॉक से ही बना है।
ठीक है, अगर मैं बात करता हूँ कि इंटीरियर पार्ट के लेयर्स का, सो वो अगर वो क्रस्ट होने दो या वो मेंटल होने दो, वो रॉक से ही बना है। रॉक के छोटे छोटे फाइन सैंड पार्टिकल से वो एक पर्टिकुलर लेयर बना है। ठीक है, सो जैसे ही हम मेंटल की बात करते हैं तो मेंटल में वो लेयर्स के साथ साथ बड़े बड़े रॉक और चट्टाने भी है। ठीक है, सो ये जो पर्टिकुलर अपर मेंटल है वो कौन से स्टेट में है? सॉलिड स्टेट में है। वेयर हैज अगर मैं बात करता हूँ लोअर मेंटल की, so lower mantle is in liquid in state. Lower mantle क्या क्या है, कौन से स्टेट में है? लिक्विड स्टेट में है। अब इसका रीजन जो है वो पूरा पूरा जो इसके पीछे का जो हाथ है ना, वो किसका है? टेम्परेचर का। किसका है? टेम्परेचर का। क्यों टेम्परेचर का है? Because interior part of the earth में has compare to upper mantle, when we are when we are talking about the lower mantle, देखिए the temperature of the lower mantle is probably very high compared to uh, upper mantle. ठीक है, जहां पर अपर मेंटल से लोअर मेंटल का टेम्परेचर काफी ज्यादा है। अब क्या होगा, टेम्परेचर काफी ज्यादा होगा, सो रॉक क्या हो जाएगा, रॉक मेल्ट हो जाएगा। ठीक है, वो अपने मेल्टेड फॉर्म में आ जाएगा। जैसे किसी भी पर्टिकुलर चीज को अगर आप हीट देते हो तो वो क्या हो जाएगा, मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। इवन आयन भी मेल्ट होता है, आयन की भी मेल्टिंग पॉइंट होती है, उसकी भी बॉइलिंग पॉइंट होती है। ठीक है, सो हमने हमारे science से यही चीज़ें सीखा है कि किसी भी चीज़ को अगर मैं इंटेंस हीट दे दूँ तो क्या हो जाएगा, वो हीट के वजह से मेल्टेड फॉर्म में आ जाएगा। सिमिलरली यहाँ पर क्या हो रहा है कि लोअर मेंटल में बड़े बड़े जो रॉक्स होते हैं, ठीक है, जो कि पुश हो रहा है अपर मेंटल से। ठीक है, अब ये पुश कैसा होता है कि होता है ना कि सॉइल हॉरिजॉन पढ़ा है कभी, सॉइल हॉरिजॉन, सॉइल हॉरिजॉन में कैसा होता है कि पर्टिकुलर सॉइल का लेयर है, इसके ऊपर एक पर्टिकुलर सॉइल का लेयर बनता है, फिर मिलियंस ऑफ ईयर के बाद एक और पर्टिकुलर सॉइल का लेयर बनता है, फिर मिलियंस ऑफ ईयर के बाद एक और पर्टिकुलर सॉइल का इरोजन सॉइल का लेयर बनता है। सो जैसे जैसे सॉइल का लेयर बनते जा रहा है, तो जो लोएस्ट जो लेयर था, जो पहला लेयर था, जो फर्स्ट था, वो क्या हो गया, लास्ट हो गया। ठीक है, नेचर का रूल है ना, फर्स्ट लास्ट हो गया। ठीक है, सो वैसे ही सिमिलरली जब मैं बात करता हूँ ये जो लेयर्स है रॉक के, तो अपर मेंटल में जो पहला वाला जो रॉक का लेयर था, अब वो भी क्या हो जाएगा, लास्ट, और वो इनडायरेक्टली किधर आ जाएगा, लोअर मेंटल में आ जाएगा। जैसे ही वो लोअर मेंटल के टुवर्ड्स बढ़ेगा, होगा क्या यहाँ पर कि हीट इतना ज़्यादा होगा, इतना ज़्यादा इंटेंस हीट होने की वजह से जो मेंटल है, ठीक है, वहाँ के जो रॉक्स है वो क्या हो जाएंगे, लिक्विड फॉर्म में, लिक्विड स्टेट में हो जाएंगे। यानी कि रॉक जो होगा वो रॉक मोल्टन फॉर्म में हो जाएगा। कौन से फॉर्म में, मोल्टन। मोल्टन यानी कि मेल्टेड फॉर्म में रॉक हो जाएगा। ठीक है, अब ये क्या होगा कि ये जो प्रोसेस है, यानी रॉक का हाई टेम्परेचर से मेल्टेड फॉर्म में होना, ये कंटिन्यूअसली, ठीक है, स्लोली ग्रेजुअली एंड कंटिन्यूअसली ये क्या होगा, ये होता रहेगा। यानी कि रॉक्स के जो जो बड़े बड़े जो रॉक है, जो बड़े बड़े चट्टाने हैं, वो टेम्परेचर हाई होने की वजह से मेल्टेड फॉर्म में, मोल्टन फॉर्म में यहाँ पर दिख रहे हैं, ठीक है। अब ये जो मोल्टन रॉक है, ठीक है, ये जो मोल्टन रॉक है ये अगर मेंटल के अंदर पाए जाते हैं, यानी कि interior part of the earth में पाए जाते हैं, तो इन्हें हम एक नाम से पुकारा करते हैं जिन्हें बोलते हैं हम मैग्मा। क्या बोलते हैं? मैग्मा, ठीक है। सो इन्हें हम मैग्मा बोलते हैं, ठीक है। आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने मैग्मा चैम्बर्स बनाए हैं, ठीक है। You can see over here, this is magma chambers. अब ये मैग्मा चैम्बर्स होते क्या है? आपने कभी ट्री का रूट्स देखा है? ट्री जो होता है, ठीक है, उसके पर्टिकुलर रूट से ट्री क्या करता है कि कोई भी लिक्विड वाटर जो होता है, ठीक है, वो अपना वाटर कैसे अपनी तरह अपने ट्रंक्स तक पहुंचाता है या ब्रांचेस तक पहुंचाता है with the help of the roots, ठीक है, जहां पर वो क्या करता है, रूट्स उस पर्टिकुलर वाटर को सोक करके ट्रांसपोर्ट करता है, ठीक है, जिसे हम साइंटिफिकली ट्रांसप्लांटेशन भी बोलते हैं, ठीक है। सो सिमिलरली जब मैं बात करता हूं ये मैग्मा चैम्बर्स की, magma chambers actually similarly similar function to our root of the tree, ठीक है, जहां पर क्या करता है कि ये जो मैग्मा चैम्बर्स हैं ये वाटर के बदले ये जो मोल्टन रॉक्स है, यानी कि ये जो मैग्मा है, इन मैग्मास को पूरा का पूरा ट्रैवल कराता है और अपने, और ये जो आप देख सकते हो, ठीक है, ये जो स्टेम है ये स्टेम लाइक स्ट्रक्चर के थ्रू अपने तरफ खींच लेता है, वेंट लाइक स्ट्रक्चर की तरफ, ठीक है। सो, ऐसा कैसा, तो ये होता क्या है कि ये मैग्मा मोल्टन हो रहा है, रॉक है, रॉक मेल्ट हो रहा है, मैग्मा में कन्वर्ट हो रहा है, यहाँ पर एक्यूमुलेट हो रहा है, अगेन रॉक मेल्ट हो रहा है, मैग्मा में कन्वर्ट हो रहा है, यहाँ पर एक्यूमुलेट हो रहा है। सिमिलरली प्रोसेस कंटिन्यू होते जा रहा है, होते जा रहा है, ठीक है, एक सर्टेन लिमिट तक ही होगा, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल मैं पानी के ग्लास में अगर मैं पानी डाल रहा हूँ, ठीक है, तो पानी का ग्लास से पानी बाहर कब तक नहीं आएगा, जब तक उसके अंदर उस वो पर्टिकुलर वॉल्यूम होगा, वो स्पेस होगा, ठीक है। What is volume? Volume is nothing but a space, ठीक है, occupied by a by an object, ठीक है। सो वो जो पर्टिकुलर ग्लास है, वो पर्टिकुलर ग्लास में मैं जब तक पानी डाल रहा हूँ तो जितना उसके अंदर वॉल्यूम होगा वो उतना पानी अपहोल्ड करके रखेगा। जैसे ही पर्टिकुलर ग्लास में वॉल्यूम उसके वॉल्यूम से ज़्यादा पानी हो जाएगा, पानी क्या होने लगेगा, नीचे की तरफ गिरना स्टार्ट हो जाएगा। सिमिलरली ये जो पर्टिकुलर जो लेयर है, ये लेयर जैसे ही फिल्ड अप हो जाएगा, क्या होने लगेगा कि ओवरफ्लो होने की वजह से ये पूरे के पूरे जितने भी मैग्मा है, ठीक है, ये मैग्मा यानी कि मोल्टन रॉक क्या होंगे, ट्रैवल करने लगेंगे ये रूट्स के साथ, ठीक है। और जैसे ही एक पर्टिकुलर प्रेशर क्रिएट होगा या एनर्जी क्रिएट होगा, ये क्या करेंगे, इस पर्टिकुलर स्टेम के थ्रू बाहर की तरफ इजेक्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे। आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने फिगर बनाया है, जो रेड कलर जो बाहर की तरफ दिख रहा है आपको ऑन द सरफेस, ठीक है, वो क्या है, Volcanic Eruption है। तो क्या होता है कि ये माउंटेन्स वगैरह के थ्रू क्या करते हैं, एक्सप्लोजन करके ये बाहर की तरफ आते हैं और इजेक्ट होना स्टार्ट हो जा, हो जाते हैं, ठीक है। अब ये जब इजेक्ट होंगे, ठीक है, और ये बाहर की तरफ निकलेंगे तो अपने सा, अपने साथ कुछ वाटर वेपर्स लाते हैं, ठीक है, देन कुछ अपने साथ एशेस लाते हैं यानी कि राख, ठीक है, देन बाद में ये गैसेस लाते हैं, कुछ केमिकल्स लाते हैं, कुछ मिनरल्स लाते हैं, बिकॉज रॉक है ना मोल्टन फॉर्म में है इसलिए। सो, जब ये इजेक्ट होकर बाहर आते हैं, इस पर्टिकुलर प्रोसेस को बोलते हैं हम Volcanic Eruption, यानी कि एन इरप्शन, ठीक है, of a molten rock from the interior part of the earth, ठीक है। I repeat, an eruption of a molten rock from the interior part of the earth, ठीक है। Such process, such activity is known as volcanic eruption, ठीक है, जहां पर एक particular interior part of the earth में से मोल्टन रॉक बाहर आ रहा है। अब एक ध्यान देने वाली चीज है कि जब molten rock interior part of the earth में होते हैं, सो हम उसे क्या बोलते हैं? मैग्मा, जैसे कि मैंने आप लोगों को बोला। बट सेम मोल्टन रॉक अगर interior part of the earth से बाहर की तरफ आते हैं और ये जब बाहर आएंगे, ठीक है, और जैसे ही उन्हें एक, अ, बाहर का सरफेस जैसे टच करेंगे, ये ऑन द सरफेस आएंगे यानी ऑन द क्रस्ट आएंगे, तो इस पर्टिकुलर, अ, रॉक को, मोल्टन रॉक को हम दूसरे नाम से बोलते हैं लावा। क्या बोलोगे? लावा। हम इन्हें मैग्मा नहीं बोलते, हम इन्हें क्या बोलते हैं? लावा बोलते हैं, ठीक है। When the molten rock comes from the interior part of the earth on the surface, ठीक है, on the surface, तो it is called as lava. On the surface it is called as lava, and in the surface यानी कि interior part of the earth के अंदर अगर वो होगा तो वो हम उसे बोलते हैं मैग्मा, ठीक है। समझ रहा है, क्लियर हो रहा है? तो ये डिफरेंस है between the lava and magma, ठीक है। अब ये होता क्या है सर? आपने Volcanic Eruption बता दिया, लावा वगैरह बाहर आ गए, ओके ठीक है, मान लिया। अब होता क्या है सर इसके आगे? सो ध्यान दो, इसके आगे क्या होगा। जैसे ही ये लावा बाहर की तरफ आ जाएगा, आप अब हमने जो फर्स्ट जो टॉपिक हमने जब स्टार्ट किया था तो हमने जब डिस्कशन किया कि क्रस्ट पे जो टेम्परेचर होता है वो बहुत ही ज़्यादा कम होता है compare to core and compare to mantle, ठीक है। सो हाई टेम्परेचर होने के वजह से रॉक क्या हो गया था? मेल्ट हो गया था, रॉक मोल्टन फॉर्म में आ गया था। तो अगर लो टेम्परेचर होगा तो रॉक का क्या होगा, है ना? क्वेश्चन अरोज होता है कि अगर टेम्परेचर काफी ज्यादा है, टेम्परेचर हाई है, तो रॉक बाबा मेल्ट हो गया, ठीक है, वो मोल्टन फॉर्म में हो गया, it is it's converted into magma, ठीक है। When जब टेम्परेचर जो होगा वो अगर लो होगा तो उस पर्टिकुलर पर्टिकुलर पॉइंट पे रॉक का सिचुएशन क्या होगा? रॉक जो होगा वो क्रिस्टल फॉर्म में हो जाएगा, सॉलिड में हो जाएगा। ठीक है, जैसे हमने टेम्परेचर ज़्यादा करने पर रॉक मेल्ट हो गया, वैसे ही टेम्परेचर कूल करने पर क्या हो जाएगा, रॉक अपना शेप ले लेगा वापस से, हार्ड इन नेचर। क्लियर हुआ? सो, इस प्रोसेस को बोलते हैं क्रिस्टलाइजेशन। क्या बोलते हैं? क्रिस्टलाइजेशन। यानी कि after volcanic eruption next step is crystallization, जहां पर क्रिस्टलाइजेशन होगा। क्रिस्टलाइजेशन होने के बाद, यानी कि क्रिस्टलाइजेशन के प्रोसेस को एक और भी एक वर्ड है, सॉलिडिफिकेशन भी हम बोलते हैं। आफ्टर क्रिस्टलाइजेशन, ठीक है, दूसरा पार्ट क्या होगा, क्रिस्टलाइजेशन होने के बाद नेक्स्ट जो प्रोसेस होता है वो होता है वेदरिंग। देखो मैं आपको पूरा रॉक साइकिल बता रहा हूँ, Volcanic Eruption तो बता ही रहा हूँ, साथ में आपको रॉक साइकिल भी बता रहा हूँ कि कैसे वॉल्केनिक यानी कि इरप्शन होगा, इरप्शन होने के बाद क्रिस्टलाइजेशन होगा, क्रिस्टलाइजेशन होने के बाद वेदरिंग होगा, जो हम लोग आने वाले चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं, यानी कि हमारा जो एक्सोजेनेटिक मूवमेंट है, क्योंकि वेदरिंग ऑन द सरफेस होता है, यानी एक्सटर्नल टेक प्लेस होता है। वेदरिंग होगा, वेदरिंग जब होता है, what is weathering? Weathering is nothing but a big a huge rock which is converted into very fine particles of sand. ठीक है, और क्या होगा, इस पर्टिकुलर वेदरिंग होने के बाद सॉइल हॉरिजॉन क्रिएट होगा। सॉइल हॉरिजॉन क्रिएट होने के बाद, सॉइल हॉरिजॉन क्रिएट होने के बाद वापस से वो इंटीरियर पार्ट में चला जाएगा। इंटीरियर पार्ट में जाने के बाद वापस से इरप्शन टेक प्लेस होगा। समझ में आ रहा है? और ये जो साइकिल है, ये साइकिल बार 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 रिपीट होता जाएगा। ये है हमारा नेचर का प्रोसेस, जहाँ पर नेचर क्या करती है, अपनी चीज़ों को दोहराती है। ठीक है, वो अपने जो उसके जो गुण होते हैं ना, अब देखो नेचर से ही हमने, हमें सीखना चाहिए कि जैसे नेचर अपने, अ, बोलती है ना कि वो इतनी मेहनत, मेहनत करती है, और वो बोलते हैं ना कि इतनी श्रम है इसमें कि वो कंटिन्यूस अपना प्रोसेस करती रहती है। ठीक है, वो किसी के लिए रुकती नहीं, किसी के लिए सोचती नहीं, वो अपनी चीज़ें जो है उसमें डेडिकेशन के साथ यही चीज़ें बार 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 रिपीट होती है, अपना साइकिल बार बार कंप्लीट करती है। ठीक है, सो कैसा होता है कि, अ, जब नेचर इतना मेहनत कर रहा है, सो हमने भी हमारा प्रैक्टिस करने का जो मेहनत होता है और हमारी जो स्टडीज़ होती है वो भी हमने क्या करना चाहिए, बार बार करना चाहिए। तो ये था हमारा Volcanic Eruption. ठीक है, अब हम जो लास्ट टॉपिक पढ़ेंगे वो है हमारा Volcanic Eruption के टाइप्स। लास्ट भी मैं नहीं बोल सकता हूँ बिकॉज इसके बाद भी एक टॉपिक है जहां पर हम इफेक्ट्स ऑफ वॉल्केनो, वॉल्केनोज या Volcanic Eruption एंड, uh, बोलते हैं ना कि डिस्ट्रक्शन जो होते हैं, ठीक है, इफेक्ट्स एंड कॉजेज पढ़ेंगे कि Volcanic Eruption होने के भी कॉजेज क्या है। जैसे हमने अर्थक्वेक के देखे, कोलाइडिंग होना, ठीक है, ये सारी चीज़ें, वैसे हम देखेंगे कि Volcanic Eruption के भी क्या होते हैं। उससे पहले आज के लिए हम Volcanic Eruptions के टाइप पढ़ लेते हैं। There are two types of volcanic eruption, there are two types of volcanic eruption. ठीक है, अ, पहला वाला है सेंट्रल और कॉनिकल वोल्केनो, सेंट्रल और conical volcano and the next one is fissure type volcano fissure type volcano repeat करो मेरे साथ volcanic eruption are of two types central और conical volcano fissure type volcano again repeat करो मेरे साथ सेंट्रल वेंट सेंट्रल और, और conical volcano and fissure type volcano ये दो वोल्केनोस के टाइप है और इन्हें याद रखना है बिकॉज़ आपके शॉर्ट नोट्स में भी आएगा कि explain volcanic eruption and their types. Okay अब दोनों में डिफरेंस क्या है? काफ़ी कॉमन डिफरेंस है काफ़ी समझने जैसा है कि कुछ ऐसा मतलब बहुत कुछ ऐसा रॉकेट science नहीं है। सेंट्रल uh, बोला है यानी कि ये जो इरप्शन होता है ये इरप्शन एक पर्टिकुलर सेंटर पॉइंट से होगा ठीक है? कॉनिकल बोला है यानी कि ये जो पर्टिकुलर इरप्शन टेक प्लेस होता है ना ये माउंटेन्स यानी कि जो हायर एलिवेशन के हायर एलिवेशन होता है ठीक है वो जो हायर एलिवेटेड पोर्शन होता है पार्ट होता है इस पर्टिकुलर से होता है माउंटेन से ठीक है यानी कि जो इरप्शन टेक प्लेस होता है वो माउंटेन से होता है ठीक है जहाँ पर एक पाइप लाइक ओपनिंग वेंट होगा क्या होगा? Pipe like opening vent pipe देखा है कभी? ठीक है उस पर्टिकुलर पाइप को ओपनिंग होता है आगे से एंड पीछे से ठीक है तो सेम होता है कि मैग्मा चैम्बर्स यहाँ पर जुड़े हुए हैं जैसे हमने देखा तो मैग्मा चैम्बर्स यहाँ पर जुड़े हुए हैं हमारे साथ, ठीक है? और इस पर्टिकुलर मैग्मा चैम्बर्स के थ्रू <coughs> सॉरी इस पर्टिकुलर मैग्मा चैम्बर्स के थ्रू मैग्मा क्या होंगे? ट्रैवल होंगे और बाहर की तरफ़ आकर इरप्ट करना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है? तो ये कैसा हो रहा है कि अस ये जो होता है, ये सेंट्रलाइज्ड Volcanic Eruption है, जहाँ पर एक पर्टिकुलर सेंटर से एक पाइप लाइक वेंट स्ट्रक्चर से इरप्शन हो रहा है, ठीक है? ऐसे इरप्शन को हम बोलते हैं सेंट्रल और कॉनिकल वॉल्केनोज बिकॉज़ जो शेप है वो कॉनिकल है, ठीक है? और पाइप लाइक ओपनिंग है, इसे सेंट्रल वेंट वॉल्केनो भी बोलते हैं, सेंट्रल वेंट वॉल्केनो भी बोलते हैं, ठीक है? देन फिशर टाइप में एक ही चीज़ है कि जो इरप्शन, जो पर्टिकुलर इरप्शन जो टेक प्लेस होता है वो पर्टिकुलर लैंडफॉर्म से होता है, यानी कि कोई भी लैंडफॉर्म्स में फ्रैक्चर्स होने की वजह से, क्रैक्स होने की वजह से, ठीक है, उस पर्टिकुलर लैंडफॉर्म में क्रैक्स और फ्रैक्चर्स इनकी वजह से क्या होता है कि एक पर्टिकुलर Volcanic Eruption इनमें से अगर टेक प्लेस होते हैं सो वो होता है फिशर टाइप वोल्केनो। मैं आपको एक ड्रॉ करके दिखा देता हूँ, ठीक है। ठीक है, तो आप देख सकते हो यहाँ पर कि क्रैक्स के अंदर से अगर Volcanic Eruption टेक प्लेस हो रहा है, ठीक है, यानी कि फिशर, यानी कि हम जब क्रैकर्स कैसे फोड़ फोड़ते हैं तो वो क्रैक होता है, वैसे ही कोई भी पर्टिकुलर लैंड फॉर्म के लैंड मास के जो कि हायर एलिवेशन नहीं है, उसके अगर क्रैक्स में से, जॉइंट्स में से, फ्रैक्चर्स में से अगर इरप्शन टेक प्लेस हो रहा है, so such eruption is known as fissure type volcano. Such eruption is known as fissure type volcanoes, ठीक है। बिकॉज बेसिकली अगर वोल्केनोस की बात करते हैं तो वोल्केनो माउंटेन से ही होता है, ठीक है, तो इसलिए इसे फिशर टाइप वोल्केनोस बोला है। क्लियर हुआ? So this are the two types of volcanic eruption. याद रखो, सेंट्रल और वेंट, सेंट्रल वेंट वोल्केनोस और यू कैन से सेंट्रल और कॉनिकल वोल्केनोस, ठीक है, और नेक्स्ट वाला जो है वो है फिशर टाइप वोल्केनोस, ठीक है। तो कंसेप्ट को अब और भी बेहतरीन बनाने के लिए, जैसे कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं वीडियोस भी आप लोगों को शो करूंगा, ठीक है। अगर मैं वीडियो नहीं शो करूंगा तो आप बोलोगे सर कि आपने दिखा तो दिया बट अब दिखाएगा कौन, ठीक है, वीडियो भी तो दिखाना है। सो, uh, मैं let's, let's have a look on video, जहाँ पर हम देखते हैं कि कंसेप्ट। अब आप लोगों के वीडियोस देखने के बाद मैं 101% श्योर हूँ कि आप लोगों के जो कंसेप्ट है रिगार्डिंग द Volcanic Eruption और टाइप्स ऑफ वोल्केनोस, जहां पर आप वीडियोस में आप और भी अलग-अलग टाइप के वोल्केनोस के बारे में, अ, पढ़ोगे, बट एक्चुअली यहाँ पर हमारे पास हमारे बुक के सिलेबस के अकॉर्डिंगली जाना था, इसलिए, अ, टू टाइप्स के ही Volcanic Eruptions मैंने एक्सप्लेन किए हैं। वीडियोस के थ्रू आपको और भी टाइप ऑफ वोल्केनोस देखने मिलेंगे, ठीक है। So let's have a look.
The word volcano originally comes from the name of the Roman god of fire, Vulcan. Most people think of volcanoes as large cone-shaped mountains. But there are other kinds of volcanoes. Wide plateaus, fissure vents, and bulging dome shapes. Common volcanic gases include water vapor, carbon dioxide, sulfur dioxide, hydrogen fluoride, hydrogen chloride, and hydrogen sulfide. Liquid rock is called magma when it is under the Earth's surface and lava after it comes out. Did you know? 75% of the volcanoes on Earth are found in an area in the Pacific Ocean known as the Ring of Fire. The biggest known volcano in our solar system is on Mars, called Olympus Mons. Its mouth is 600 kilometers wide with an elevation of 21 kilometers. Pumice is a unique volcanic rock that can float in water. It can also be used as abrasive and is sometimes used in beauty salons for removing dry skin.
तो कैसा लगा आप लोगों को वीडियो? होप आप लोगों को वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा और concept regarding the volcanic eruption भी काफ़ी अच्छी तरीके से क्लियर हो चुका होगा अब तक, ठीक है। सो नेक्स्ट लेक्चर में हम वापस मिलते हैं, तब तक के लिए अगेन मेरा सेम डायलॉग, बुक्स ओपन करो, स्टडीज़ करो, स्ट्रक्चर क्रिएट करो, ठीक है। जैसे जैसे कि मैंने जैसे जैसे मैंने बनाया है वैसे वैसे एक पर्टिकुलर नोट्स क्रिएट करो, सो आप लोगों को उसे रिट्रीव करने के लिए काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा, ठीक है। तब तक के लिए like, share, comment, subscribe and study. Okay, thank you.